हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका solution. आज की इस वीडियो की मदद से हम सभी जानेंगे कि आप tata neu एप्लीकेशंस की मदद से किसी के भी अकाउंट में, bank account में पैसे किस तरीके से भेज सकते हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो को फटाफट शुरू करते हैं। यहाँ पर देखेंगे, सबसे पहले मैं आपको दिखा दूँ तो मैं यहाँ पे tata neu एप्लीकेशंस को डाउनलोड करके रख चुका हूँ। ये देख सकते हैं, ये रहा tata neu एप्लीकेशंस। तो चलिए मैं इस एप्लीकेशंस को सबसे पहले ओपन कर लेता हूँ। यदि आप भी tata neu एप्लीकेशंस को यूज करते हैं तो आपको इस एप्लीकेशंस को ओपन करना होगा और इस एप्लीकेशंस में लॉगिन करना होगा। तो यहाँ पर देखिए, मैं इस एप्लीकेशंस में लॉगिन हो चुका हूँ और आपको भी अपना एप्लीकेशंस को ओपन कर लेना है। यहाँ पे इसमें मेरा न्यू न्यू अकाउंट बना हुआ है, अभी तक मैंने किसी को पैसे इस एप्लीकेशन से नहीं भेजा है। तो चलिए अब देखते हैं कि पैसे किस तरीके से भेजनी है। तो यहाँ पर देखेंगे, पैसे भेजने के लिए नीचे की तरफ में स्क्रॉल करेंगे। यहाँ देखेंगे तो चार ऑप्शंस देखने को मिल रहे हैं। First number scan and pay और सेकंड नंबर सेंड मनी। तो मुझे सेंड मनी bank account में किसी के पैसे भेजने हैं तो मुझे सेंड मनी के ऊपर क्लिक करना होगा। तो दोस्तों आप सेंड मनी के ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपसे कुछ परमिशंस मांगे जाते हैं, जैसे कि आपके फ़ोन, यहाँ पे आपके कॉल्स का, मैनेज कॉल्स का, कॉन्टैक्ट का, तो यहाँ पे अलाउ देना होगा और इस तरीके से इंटरफेस देखने को मिलेंगे। अब यहाँ पर देख सकते हैं सिम टू जैसे कि दिखाई दे रहा है, यहाँ पे सेंड एसएमएस के ऊपर आपको क्लिक करना होगा, ये वेरिफिकेशन के लिए होगा। और यहाँ पर देखिए आईसीआई बैंक दिखाई दे रहा है। तो चलिए मैं सेंड एसएमएस के ऊपर क्लिक कर देता हूँ, अलाउ के ऊपर क्लिक कर देता हूँ और इस तरीके से इंटरफेस देखने को मिल रही है। SMS send, SMS delivered, mobile verified, इस तरीके से इंटरफेस देखने को मिल रही है। अब यहाँ पर ओटीपी आ चुकी है। अब सेट माई यूपीआई के ऊपर आपको क्लिक करनी है, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको अपने bank account को ऐड करनी होगी। bank account को ऐड करने के लिए यहाँ पे अपनी बैंक सर्च करेंगे। यहाँ पे बैंक के ऊपर सबसे पहले आपको क्लिक करनी है और जो भी आपका बैंक है यहाँ पर इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। ये देख सकते हैं ये मेरा बैंक, जैसे मैंने bank account के ऊपर क्लिक किया, ये ऑटोमेटिक ऐसे क्लिक किया और ये ले लिया। अब यहाँ पर नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करनी है। अब इस तरीके से कुछ इंटरफेस देखने को मिल रही है। यहाँ फिर कि कॉन्टैक्ट का अलाउ मांगा जाएगा, अलाउ के ऊपर क्लिक करनी है और इस तरीके से इंटरफेस देखने को मिल रही है। अब यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पे enter name, mobile number, UPI ID दिखाई दे रहा है। तो आप जिसे पैसे भेजना चाहते हैं तो मैं चलते बैक कर लेता हूँ क्योंकि मैं bank account में भेजना चाहता हूँ। तो यहाँ देख सकते हैं, यदि आप किसी के bank account में पैसे भेजना चाहते हैं तो यहाँ आपको ये ऑप्शंस नहीं दिए गए हैं। यहाँ आपको सिर्फ चार ऑप्शंस दिए गए हैं, scan and pay, send money, pay bills और यहाँ पे फाइनेंस। तो आपको इसके लिए यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर टाटा पे का जो ऑप्शंस देखने को मिल रही है इसके ऊपर क्लिक करना होगा। तो चलिए मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ और यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पे आप बहुत सारा ऑप्शंस देखने को मिल रहा है।
जैसे कि यहाँ देख सकते हैं request money, send money, account transfer, check balance manage, यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शंस देखने को मिल रहा है। जैसे कि scan pay, request money, send money, approve request, check balance manage, यहाँ पे देख सकते हैं अकाउंट ट्रांसफ़र और सेल्फ ट्रांसफ़र। तो यहाँ पर आपको क्या करनी है, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं आपको बहुत सारा ऑप्शंस देखने को मिल रहा है, जैसे कि scan and pay, request money, send money, approve request. तो यहाँ पे आपको क्या करनी है, नीचे में जो ऑप्शंस देखने को मिल रहा है अकाउंट ट्रांसफ़र, तो आपको इसके ऊपर सिंपल से क्लिक कर देनी है। अब इस तरीके से इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। एक बार फिर से देख लीजिए, अकाउंट ट्रांसफ़र के ऊपर क्लिक करेंगे। यदि आप बैंक में भेजना चाहते हैं तो इस तरीके से करेंगे। अब यहाँ पे एड अकाउंट के ऊपर क्लिक करनी है आपको और यहाँ पे इसके बाद जो है ये ऑप्शंस ओपन हो जाएगी। ये ऑप्शंस एड अकाउंट का दिखेगी, मैंने क्लिक किया। यहाँ आपको अकाउंट नंबर डालनी है जिनको आप पैसे भेजना चाहते हैं। यहाँ फिर से उनकी अकाउंट नंबर डालेंगे, यहाँ उनकी I F S C code डालनी है और उनका नाम डालना है और मोबाइल नंबर ये ऑप्शनल है, डाल भी सकते हैं, नहीं भी डालेंगे कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ आप प्रोसीड के ऊपर क्लिक करेंगे। तो चलिए सारा कुछ डालने के बाद मैं आपसे यहाँ पे मिलता हूँ। तो जैसा कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, मैंने यहाँ पे अकाउंट नंबर टाइप किया, यहाँ पे फिर अकाउंट नंबर टाइप किया, ये I F S C code, और यहाँ पे मैंने नेम टाइप किया। यहाँ पे आप नाम टाइप कर सकते हैं, जो भी आपका नाम रहेगा आपको सेम टू सेम वही टाइप करना है। और इसके बाद ये मोबाइल नंबर है, ये ऑप्शनल है। तो ये अकाउंट नंबर जो आप टाइप करेंगे बड़े ही सावधानीपूर्वक आपको टाइप करनी है, क्योंकि यहाँ पे ये वाला अकाउंट नंबर दिखता नहीं है। अगर आप एक अंक मिस्टेक कर देंगे तो यहाँ प्रॉब्लम हो सकती है। ये भी आपको सही सही फिल करनी है, I F S C code और नेम भी आपको सही सही देख लेनी है कि कुछ गलती तो कहीं नहीं हुई है। जैसे कि यहाँ पे नेम में कुमार छूट गया था तो मैंने अभी कुमार दिया। इसी तरीके से आपको सारा कुछ देख लेनी है। अब यहाँ पर आप सिंपल से प्रोसीड के ऊपर क्लिक करेंगे। अब इस तरीके से इंटरफेस देखने को मिली, यहाँ पर देख सकते हैं बैंक ऑफ इंडिया। अब यहाँ पर आप कितना अमाउंट उन्हें भेजना चाहते हैं, जैसे कि मैं भेजना चाहता हूँ यहाँ पर तीस रुपये, तो यहाँ पे मैं तीस सेलेक्ट करूँगा। यहाँ पे देख सकते हैं तीस लिखा मैंने और यहाँ पे बैंक दिखाई दे रही है। यहाँ पर सिंपल से पे के ऊपर आपको क्लिक कर देनी है। अब इस तरीके से इंटरफेस ओपन हुई। यहाँ आपको अपनी यूपीआई पिन टाइप करनी है, जो भी आपकी यूपीआई पिन है इस बैंक की। ज़रूरी नहीं कि आपको इसी एप्लीकेशन में यूपीआई पिन बनानी है। यदि आपका पेटीएम है और आप इस बैंक को ऐड करके रखा हुआ है आईसीआई बैंक को, तो आप वो वाला यूपीआई पिन दे सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं। तो चलिए मैं देता हूँ। देखिए मैंने यूपीआई पिन को टाइप कर दिया है। अब सिंपल से यहाँ पे जो एक आइकॉन दिखाई दे रहा है एरो का, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है और इस तरीके से इंटरफेस देखने को मिल रहा है। अब यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर यहाँ पर इस तरीके से प्रोसेस हो रही है और पेमेंट डिटेल पे ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल हो चुकी है और पेमेंट डिटेल के ऊपर क्लिक करके आप लोग यहाँ से पेमेंट डिटेल देख सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पे जो डाउनलोड इनवॉइस का जो ऑप्शंस देखने को मिल रही है, इसके ऊपर क्लिक करके आप यहाँ से इसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए मैं डाउनलोड करके आपको दिखाता हूँ। कैंसिल डाउनलोड, यहाँ अलाउ देना होगा इसे, अलाउ।
और इसके बाद यहाँ देख सकते हैं इनवॉइस यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगा। गैलरी को ओपन करके मैं इसे देख सकता हूँ और आप ये किसी को शेयर भी कर सकते हैं। ये इनवॉइस है, यहाँ से आप किसी को शेयर के ऊपर क्लिक करके शेयर भी कर सकते हैं। इसी तरीके से आप लोग जो है tata neu एप्लीकेशंस की मदद से किसी के भी bank account में पैसे भेज सकते हैं। दोस्तों आई होप कि आप लोगों को वीडियो समझ में आ गई होगी और इसी तरीके से आप लोग भेज सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, मिलता हूँ फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में। लेकिन यहाँ देखिए आप शेयर भी कर सकते हैं, इसी तरीके से आप लोग किसी को भी भेज सकते हैं। ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल लिखा रहा है, इसका मतलब ट्रांजैक्शन हो चुका है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलता हूँ फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर।